ओके, तो वापस से फिर गेम शुरू हो गया है और अब आपको फिर से उसी वेबसाइट पर आना है ipu.admissions.nic.in। इस वेबसाइट पर आने के बाद IPU registration 2023 पर आप क्लिक करोगे तो आपके आगे ये पोर्टल ओपन हो जाएगा, जहां पर आप अपना यूजर आईडी, पासवर्ड और ये कैप्चा वगैरह टाइप करके लॉगिन करोगे तो आपको समझ में आएगा कि राउंड टू का जो काउंसलिंग है उसके लिए आप ओपन हो चुके हो। मतलब जो भी कैंडिडेट्स राउंड टू में अपना सीट फ्लोट करने के लिए अप्लाई कर रखे थे उन सब लोगों को आप सारे ऑप्शंस वापस से अनलॉक्ड शो करेंगे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा जो भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं, जैसे Delhi Bytes पर अच्छे खासे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने S C R T, M S I T वगैरह में अपना सीट लॉक कर लिया है, वो अब फ्लोट करके पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। They are happy with S C R T. Of course S C R T से ऊपर कोई और कॉलेज नहीं है, गवर्नमेंट कॉलेज है। M S I T one of the best college है। एम एस I T में जिन लोगों का एडमिशन हो गया, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं Delhi Bytes पर जिनसे मेरी बात हुई है जिन्होंने अपना लॉक कर लिया है, तो वो लोग सेकंड राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, तो ये उनके लिए नहीं है। तमाम ऐसे लोग जो फर्स्ट राउंड में जिनको कॉलेज मिला था वो अपने कॉलेज से सेटिस्फाइड नहीं थे, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का फी का पेमेंट करके फ्लोट कर रहे हैं, ये उनके लिए है। अपने पोर्टल में लॉगिन करके चेक करना, चॉइस लॉकिंग स्टेटस यहाँ पर अनलॉक्ड रहेगा। और ये भी ध्यान रखना, जब मैं अभी चॉइस फिल करूंगा ना तो ये इंश्योर करना है कि जब तुम चॉइस पूरा फिल कर लिए हो तो वापस से ये choice locking status locked show करे। चॉइसेस को लॉक करना भी बहुत ही जरूरी है। लेकिन इस पे आने से पहले और यूट्यूब पर इधर-उधर वीडियो सर्च करके, इधर-उधर कमेंट में पूछकर, Instagram पर मैसेज करके पूछने से बेहतर ये होगा कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओ और यहाँ चेक करो सारे जो नोटिसेस दे रखे हैं, इनमें से आपकी जो रिक्वायर्ड नोटिस है वो डाउनलोड कर लो। Delhi Bytes के जो Telegram ग्रुप है Teacher Education Resource, उसमें तुमको ये नोटिस मिल भी जाएगा। वहां पर आपको ये वाला नोटिस देखने के लिए मिल जाएगा जहां पर काउंसलिंग का पूरा शेड्यूल दे रखा है, पहला चीज। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपके काउंसलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राउंड वन का तुम कॉलेजेस का ओपनिंग क्लोजिंग रैंक देखो। अब जैसे अगर Delhi Bytes को आप लंबे समय से फॉलो कर रहे होगे तो मेरे जब पुराने वीडियोस देखोगे तो मतलब Delhi Bytes की वीडियो में तुमको ये सब देखने के लिए नहीं मिलेगा कि शॉर्ट और रील ये सब बना के तुमको बता रहे हैं ये कॉलेज बेस्ट है वो कॉलेज बेस्ट है, बिना बात को जाने समझे। ठीक है, आप देखोगे कि जिन कॉलेज को मैंने अच्छा कहा होगा उसमें तुम देखोगे ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक भी अच्छी होगी। यहाँ पर जिस कॉलेज को मैंने कहा होगा कि बस ये ऐसे ही है तो वहां पर तुम ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक भी कंपेयर कर लो। जैसे कि मैं एक एग्जांपल दे दूं आपको, जैसे मान लो लेट्स टेक एग्जांपल ऑफ, अगर मैं आपको ले लूं एस सी ई आर टी का एग्जांपल ले लूं। अब एस सी ई आर टी का मैं एग्जांपल ले लूं तो देखोगे जनरल में ओपन हो रहा है छह रैंक पर, क्लोज हो गया 47 रैंक पर, दिल्ली के लिए, इनसाइड दिल्ली की बात कर रहा हूं मैं। और आउटसाइड दिल्ली में कितना ऊपर ओपन हुआ है, तीन रैंक पर ओपन हुआ है, वन एक सौ तैंतीस पर क्लोज हो गया, वन थर्टी थ्री पर क्लोज हो गया, जनरल कैटेगरी में मैं बात कर रहा हूं। ये कैसे डिसाइड होगा, नोटिस में नीचे आ जाओ, आप जहां पर जिस कैटेगरी वाले में अप्लाई करोगे वहां बात समझ में आ जाएगी कि तुम आर्मी से हो, मुस्लिम माइनॉरिटी हो, सिख माइनॉरिटी हो, Delhi OBC, Delhi EWS, Delhi defence, Delhi PWD, Delhi general, Delhi SC, Delhi ST, outside Delhi EWS, outside Delhi defence, out Delhi general, outside Delhi SC, outside Delhi ST, ये जो कैटेगरीज दे रखे हैं ना, यहाँ देखो ये ऊपर यहाँ टॉप में दे रखा है, ठीक है। तो तुम देखोगे जिस कॉलेज को मैं बोल रहा हूँ ना, वो कॉलेजेस का तुमको लिटरली टचवुड मतलब दिखेगा एकदम वैसे ही जैसे मैंने बता रखा है। अगर मैंने 2022 के अंत में कोई वीडियो में बताया होगा, 2023 में बताया होगा, आप लिटरली कंपेयर कर लो, सेम वैसे ही फॉलो होगा। अगर मैंने उसके बाद बोला है कि एमएसआईटी अच्छा है, तो आप देखो ना एमएसआईटी में मिनिमम ओपनिंग रैंक देख रहे हो कितने पर है, ग्यारह पर ओपन हो रहा है, 200 पर क्लोज हो रहा है। फिर उसके बाद मान लो लेट से मैंने बोला कि लीलावती बहुत अच्छा कॉलेज है, तो आप लीलावती में देखो जनरल में कितना रैंक ओपन हो रहा है, 50 पर ओपन हो रहा है, 255 पर क्लोज हो रहा है। तो देखो कि जो बात मैं कह रहा हूँ ना, मोटी मोटा वहीं पर कहीं जाकर जो है सारी चीजें तुम्हें रुकेंगी। हाँ, ये भी हो सकता है कुछ कॉलेजेस में ओपनिंग रैंक तुमको बहुत बार अच्छा दिखेगा, लेकिन क्लोजिंग रैंक भी देखने की जरूरत है। कई बार ओपनिंग रैंक क्यों अच्छा दिखेगा, अबे यार मतलब बात समझ लो यार, कुछ कॉलेज ऐसा हो सकता है जो मेरे जस्ट घर के बगल में हो, ठीक है, और बहुत ऐसे लोग होते हैं कि फीमेल हैं, बहुत पेरेंट्स नहीं भेजना चाहते हैं, हैं, अब उनके घर के ही जस्ट बगल में दे रखा है, है वो कॉलेज अच्छा बुरा जैसा भी हो, घर वाले वहीं एडमिशन करा देते हैं। अब जैसे मान लो आ, कालका है, अब कालका के साथ देखो कस्तूरी राम, अब कस्तूरी राम में देखो कितने पर ओपन हो रहा है, ओपन हो रहा है 69 पर, क्लोज हो रहा है 2115 पर, ठीक है। ये चीज भी देखिए, लीलावती में कितने पर ओपन हो रहा है, 50 पर, क्लोज हो रहा है 255 पर, दिल्ली जनरल के बारे में बात कर रहा हूँ। उसी तरह एमएसआईटी में देखोगे ओपन हो रहा है 11 पर, क्लोज हो रहा है 200 पर दिल्ली जनरल में। तो ये क्लोजिंग रैंक भी देखिए, थोड़ा सा मतलब अपना लॉजिक भी यूज करिए आप। अब वैसे देखो प्रदीप मेमोरियल ओपन हो रहा है 240 पर, हाँ तो हो सकता है किसी के घर के पास होगा 240 वाला ले लिया होगा, लेकिन क्लोजिंग रैंक भी देखो। उसी तरह आप देख लो, जैसे मान लो मैं आ जाता हूँ जिम्स पर आ जाता हूँ, जिम्स पर देखो ओपनिंग रैंक है चौंतीस, क्लोजिंग रैंक है एक हजार सात सौ सत्तर, तो तुमको कुछ वैसा ही देखने के लिए मिलेगा। कालका मैं बोलता हूँ एबव एवरेज कॉलेज है, एवरेज से थोड़ा बेटर है, तो देखो ओपनिंग रैंक 297 है, क्लोजिंग रैंक इनसाइड दिल्ली तुमको देखने के लिए मिल जाए, सॉरी ये कमल इंस्टीट्यूट का बता दिया मैंने, जस्ट सेकंड। हाँ ये कालका देखो ओपनिंग रैंक तुमको मिल जाएगा इनसाइड दिल्ली 76 और क्लोजिंग रैंक मिल जाएगा 772 में। जैसा कि मैं बोलता हूँ आपको, जैसे मैं कहता हूँ कि एवरेज अबव एवरेज है। उसी तरह आउटसाइड दिल्ली में देखो ओपनिंग रैंक मिल जाएगा 101, क्लोजिंग रैंक मिल जाएगा एक सौ आठ सौ पंचानवे। तो ये ना आप ये भी देखो, अगर आप मतलब आउटसाइड दिल्ली से आ रहे हो तो मैंने आप पहले ही बोल रखा है कि ऊपर का तीन चार कॉलेज छोड़ के तुम हमेशा ही देखो कि लोकेशन के हिसाब से कौन सा सेट बैठ रहा है। फिर लोकेशन के हिसाब से जो सेट बैठ रहा हो तो तुमको मान लो दो तीन कॉलेजेस में तुम कंफ्यूज हो, तो एक प्री मतलब फर्स्ट वाले कट ऑफ से भी एक कंपेयर कर सकते हो। और देखोगे ना जिस तरह हिसाब से मैं बता रहा हूँ ऊँट उसी करवट बैठ रहा है कि जैसे आप देखिए ना एस सी आर टी जैसा मैं बोल रहा था, एम एस I T जैसा मैं बोल रहा था, लीलावती जैसा मैं बोल रहा था, एकदम कॉलेजेस का उसी हिसाब से जा रहा है हिसाब किताब। सेंट लॉरेंस और कालका, ये सब देखो एवरेज अबव एवरेज कॉलेज है तो रैंक देखोगे 113, क्लोजिंग रैंक एक हज़ार एक सौ ग्यारह, इनसाइड जनरल इनसाइड दिल्ली और आउटसाइड दिल्ली में 768, क्लोजिंग 376। तो देखोगे वही पैरामीटर आपको फॉलो होता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। एक बार लीलावती में जरा आउटसाइड दिल्ली का भी देख लेता हूँ।
लीलावती में देखो 165 पर ओपन हुआ है 438 पर क्लोज हो रहा है। उसी तरह महाराजा सूरजमल में देखो महाराजा सूरजमल में ओपन हो रहा है सेवेंटी सेवन पर क्लोज हो रहा है, तीन सौ आठ पे आउटसाइड दिल्ली मतलब देखोगे एक ये जो लॉजिक ओवरऑल यहाँ पर फॉलो होता है वो देखने के लिए मिल रहा है। ये आप जरूर देख लीजिएगा, Delhi Bytes के Telegram group teacher education resource में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, नीचे कमेंट में पिंड है। दूसरा नोटिस ये इंपॉर्टेंट है, ये तुम्हें पता है कि कुछ दिन पहले काउंसलिंग हो रहा था, तो 12 अगस्त को भाई काउंसलिंग जो है क्लोज हो रहा था रात में 11:30 पीएम पे, जो भी आप फी पेमेंट करके और फ्रीज फ्लोट जो कुछ भी करना था, फ्रीज कर दोगे तो उसके बाद तुम काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हो। जो भी कॉलेज आपको मिला डन, फ्लोट कर दोगे, मान लो जो कॉलेज तुमको मिला उसके बाद तुम फ्लोट कर रहे हो, तो जो कॉलेज तुमको मिल गया है वो तुम्हारा तो रहेगा ही रहेगा, साथ में तुम हायर कॉलेज के लिए भी एस्पायर कर रहे हो, अगर तुमको हायर वाला मिल जाएगा तुम्हारा कॉलेज चेंज हो जाएगा, अदरवाइज जो तुमको मिला है वो तुम्हारे पास रहेगा, तो उसको लेकर भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इस बार आपको पता है हर साल पेमेंट चालीस हजार होता था, लेकिन इस बार आईपी वालों ने ज्यादा दिमाग लगाया है, इस बार इन्होंने साठ हजार रुपये फीस कर दिया है, तो आपको वन टाइम में सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का फी पेमेंट करना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका पेमेंट फेल हो जा रहा है ऑनलाइन पेमेंट करने पर, और बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सिक्सटी थाउजेंड डेबिट हो गया, अभी तक रिफंड नहीं आया, तो वो सब टाइम लगता है, पाँच सात दस दिन लगेगा, वो आपको रिफंड हो जाएगा, किसी का ऐसा कुछ डेबिट का केस है तो। फिर यहाँ देखो, अब ये सेकंड राउंड के काउंसलिंग पर ये मैं लेक्चर आपको दे रहा हूँ, तो ये शुरू हो रहा है चौदह अगस्त को, ठीक है। ये क्लोजिंग डेट क्या है, सोलह अगस्त को शाम को फोर पी एम ही है, ध्यान देना शाम को फोर पी एम ही यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। Choice preference filling for round two, edit modify add delete, जो भी कुछ है सत्रह अगस्त वगैरह तक यहाँ अपना सारा कुछ शो कर रहे हैं ये लोग। यहाँ पर जो भी इनका क्लोज व्लोज होगा अठारह अगस्त तक मान के चलो। फिर आपको सेकंड काउंसलिंग का रिजल्ट लाइकली बाईस अगस्त को इन्होंने लिखा है कि बाईस से तेईस अगस्त को देखने के लिए मिलेगा। Result of round two is likely to be declared on बाईस अगस्त से तेईस अगस्त। ध्यान दीजिएगा, पहले वाले की तरह मत इमेजिन करना कि अच्छा है दो दिन में आ गया था तो वो भी उतने ही दिन में आ जाएगा। यहाँ पर एक बात आप समझिए, जो मुद्दे की बात यह है, if any of the new choices uh, filled is allocated to them in the subsequent round of counseling, then the candidate shall be uh, shall be abide to take the new allocated seat and they will not have any claim to the previous allotted seat. जैसे समझ रहे हो, एक सीट तुमको मिला है, तुम सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट किए, तुमको दूसरा वाला मिल गया, तो अब तुम जाके ये नहीं कहोगे नहीं नहीं हम पुराने वाले से खुश थे, हमको उसी में रहना है। अब वो गया, अब नया वाला तुमको मिलेगा। अगर तुमको नया वाला नहीं मिल रहा है तो तुम्हारा पिछला वाला लिया नहीं जाएगा, तुम्हारा पिछला वाला सीट तुम्हारे पास रहेगा। काउंसलिंग का सिंपल सा लॉजिक है जो आपको वहां पर देखने के लिए मिलेगा। बाकी का और भी सारी चीजें यहाँ पर दे रखी है। मेरा स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन रहेगा कि आप श्योरली फ्रीज, फ्लोट, विड्रॉल, ये सारा कुछ आप इसमें पढ़ सकते हैं। ये नोटिस भी Teacher Education Resource वाले Telegram ग्रुप में आपको देखने के लिए मिलेगा। वापस से आ जाते हैं आपके पोर्टल पर। अब इसी कैंडिडेट का चॉइस फिलिंग मैंने आपको शो किया था कुछ दिन पहले, वापस से मैं दिखा रहा हूँ चॉइस फिलिंग। वापस से इस कैंडिडेट में भी देखो अनलॉक्ड हो गया है। मैं चॉइस फिलिंग पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर मुझे पासवर्ड टाइप करना है और मैं टाइप करके मैंने do you want to submit okay कर दिया है। अब यहाँ पर देखो इस कैंडिडेट ने पहले से ही बारह चॉइस फिल कर रखे थे यहाँ पर, तो वो बारह चॉइस ऑलरेडी शो कर रहा है।
अब इस कैंडिडेट को लेट से लेट से कि मान लो इस कैंडिडेट को गुरु रामदास कॉलेज ऑलरेडी मिल गया हो, ठीक है, तब भी उसके सारे बारह कॉलेज यहाँ पर शो कर रहे हैं। अब भी तुमसे बोल रहा है कि तुमको वापस फिर इसी बारह कॉलेज को लॉक करना है, तो मान लो तुमको गुरु रामदास मिल गया हो, तो अब तुम्हारी प्रायोरिटीज ना खुद से इसके ऊपर वाले वो देंगे कि तुमको ऊपर के पांच छह में से कोई मिले। लेट से तुमको जिम्स मिल गया, अब तुमको जिम्स मिल गया है ना, तो इसका मतलब ये है कि नेक्स्ट काउंसलिंग में सेकंड राउंड में यूनिवर्सिटी ये कोशिश करेगी कि ये ऊपर के जो छह हैं इनमें से तुमको कोई मिल जाए। आप चाहो तो वापस से लिस्ट को एडिट भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ देखो ये जो लिस्ट बना हुआ है, अप एंड डाउन करके आप लिस्ट को एडिट भी कर सकते हो, सारे चॉइसेस आप नए सिरे से फिल कर सकते हो। यहाँ पर इंस्टीट्यूट को ठीक से चेक भी कर सकते हो, इंस्टीट्यूट एड्रेस, इंस्टीट्यूट टाइप के हिसाब से यहाँ पर सारा कुछ आप वापस से ऐड करके अप एंड डाउन करके सब कुछ अरेंज कर सकते हो। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, उसके बाद चॉइस लॉकिंग स्टेटस में जाके अपने चॉइसेस को लॉक करके अपना काउंसलिंग प्रोसीजर कंप्लीट करोगे। बाकी का Delhi Bytes पर दिसंबर 2023 के सीटेट के प्रिपरेशन क्लासेस के डिटेल्स रिलीज हो चुके हैं, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें majority of the seat fill हो गया है, हार्डली फाइव टू टेन कैंडिडेट्स को और एनरोल किया जाएगा। इसके बाद इसमें रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि Delhi Bytes पर जो भी one to one interactive classes होता है सीटेट का, उसमें लिमिटेड सीट रहता है, क्योंकि वी ऑल्सो एश्योर यू कि आपका 99% रहता है कि आपको सिलेक्शन हो जाएगा। अदरवाइज वापस से हम उसको फिर पढ़ाएंगे। तो वी वांट द कैंडिडेट्स की अर्लीस्ट पॉसिबल क्लासेस शुरू हो जाए और सारा कुछ कंप्लीट हो जाए। रिसेंटली आप लोग काफी न्यूज में देख रहे होंगे, सुप्रीम कोर्ट का नोटिफिकेशन आया है, ब्ला ब्ला, ये सारी चीजें सीटेट को लेकर। देखो यार, वो सब पॉलिटिकल डिबेट्स हैं, वो चलता रहेगा। 2015-16 से पहले जो बीएड का जो सारा कुछ चल रहा है वो वैसे ही चलता था, बीच में चार पांच साल के लिए उन्होंने प्राइमरी वाले में किया था, फिर डिस्प्यूट चल रहा है। तो जैसे कोई चीज आता है वापस फिर रिवोक भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई फैसला आया है तो एकदम ब्रह्मलेख हो गया है, वो चेंज नहीं होगा। बहुत सारी चीजें अपडेट और चेंज होते रहती हैं। पॉइंट क्या है ना कि अगर आप एलिजिबल हो तो आप अपना एग्जाम देकर अर्लीस्ट पॉसिबल क्वालिफाई करो। You never know what is coming in front of you. बहुत से सारे बच्चे हैं जो शिकायत कर रहे हैं प्रीवियसली, वो सेलेक्टेड हैं। बहुत सारे हैं जिनको प्राइमरी से लेके सारा ऑप्शन ओपन था, तब भी वो चार साल से पांच साल से खाली बैठे हैं, वो अभी भी सेलेक्टेड नहीं है। तो जो एफर्ट लगा रहा है, थोड़ा बहुत भी कर रहा है, उसके लिए ऑप्शन और एवेन्यूज ओपन है, वो सेलेक्टेड हो जा रहा है, वो सेलेक्ट हो गया है। और नहीं सेलेक्ट होने वाले वो पहले पीआरटी में भी एलिजिबल थे, पेपर वन, पेपर टू सब में भी एलिजिबल थे, तब भी खाली बैठने वाले खाली बैठे हैं। तो ये टोटली आपके ऊपर है। तो आप अपना कॉमन सेंस यूज करो कि अगर आप एलिजिबल हो आप पेपर दो, कब कौन सा नया नियम आ जाए, कब कौन सा किस नियम का आपको एडवांटेज मिल जाए, यू डोंट नो. और तुमको एडवांटेज तभी मिलेगा जब तुम गेम में होगे, जब तुम गेम खेल रहे होगे, जब गेम में पार्टिसिपेट करोगे, तभी तुमको उसका एडवांटेज मिलेगा। कोई भी सीटेट उटेट का एग्जाम है, अगर आप ढंग तरीके से दे के पास किए रहोगे तभी फ्यूचर में कोई अपॉर्चुनिटी आएगा तो आपको कंसिडर किया जाएगा। अदरवाइज तो बहुत लोग टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट का भी एग्जाम हल्के में ही लेते हैं। जब हल्के में लेते हैं तो भाई करियर और सक्सेस भी उनको सक्सेस उनको हल्के में लेता है, वो ऑलरेडी कहीं पर भी नहीं पहुँचता, डिग्री लेके घूमते रहते हैं, ये डिग्री कर लो, वो डिग्री कर लो, यही तलाशते रहते हैं कि कौन सी डिग्री कर लें तो कौन सा नौकरी मिल जाएगा। तो चॉइस इज ऑल योर्स. बाकी कोई और डाउट और क्वेरी हो आप मेरे से Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। फिर ये यूजर आईडी आप Instagram पर सर्च करिए। पिछले कुछ दिनों में बहुत लोगों को मैं Instagram पर रिप्लाई नहीं कर पाया हूँ क्योंकि डी ट्रिपल एस डी करके क्लासेस चल रही थी, तो उसके कारण थोड़ा सा शेड्यूल बिजी रहा है। I am looking on Instagram, तो कोई भी डाउट और क्वेरी रहे आप टेक्स्ट कर सकते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक दे रखे हैं, Delhi underscore bytes, Delhi bytes के भी Instagram से आप जुड़ सकते हैं। Do join for next update, subscribe Delhi Bytes, stay tuned, stay update, do comment your views. God bless you all and have a nice day.